यहाँ पर आदिवासी किसी अंडे-पंडे और बाबा फाबा पे भरोसा नहीं करता है क्योंकि इस देश में जैसे आपने मेरी बहन को पूचा कि आपके यहाँ पर राम राज जरूरी है सविधान मैं बोलता हूँ सविधान राज्य जरूरी है जाने के लिए उनका नागरिक नहीं है हम इस देश के मालिक है और हम लोग मालिक होने का सम्मान और अदिकार किसी से मांगेंगे नहीं यह चीन कर लेंगे हमारी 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 कौम में चीनने की ताकत है वासियो के गद्दारों को सरकार देश की चालक है सरकार देश की चालक है सरकार देश की चालक है अवास दो जय बिर्शा बवा सबाम मेट कर जिन्दबाद नात्मा फूले जिन्दबाद सिवाजी महराज जिन्दबाद सागोजी भांगरे जिन्दबाद तंट्या फिल जिन्दबाद जिन्दबाद बवाबुरावशेडमा की जिन्दबाद जिन्दबाद जानी दुर्गाउती जिन्दबाद शिरुपाची मैं नागपुर में पढ़ रहा हूँ रिसर्च कर रहा हूँ ट्राइबल कल्चर और क्रिमिनिजम पे और एक ब्रिसा ब्रिगेड के संगटन में केंद्रिय संगट के तौर पे काम करता हूँ आज आपने जैसे बता है जैसा आपने बता है कि आप रिसर्च कर रहे है तो आपको क्या लगता है कि देश बरे में आदिवासियों पर किस तरह से अन्य अत्याचार होता है क्यों क्या ये आदिवासि भारत नहीं है ये आदिवासि भारत है और वो लड़की केवल मनिपूर की बच्ची नहीं है वो केवल आदिवासियों की बच्ची नहीं है वो भारत की बच्ची है भारत के हर धर्म के हर्म जाती के हर पंत के लोगों ने उस निश्यत को लेकर सामने आना चाहिए था हम लोग देखते हैं कि नेताओं की जब पार्टी रहती है नेताओं की जब कारेकरम रहते हैं तो कदार में लोग खड़े रहते हैं आज एक महिला की इज़त की बात आ गई है इज़त इज़त होती है महिला की हो या पुरुष की हो गाई की हो या बहल की हो इज़त इज़त होती है यहाँ पर महिला उने पुरुषों ने एक साथ डट कर खड़े होना चाहिए था कोई नहीं दिख रहा है और यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं जिनके बदन पर कपड़े निये, जिनके पेट में रोटी निये, वो कैसे सबका साथ और सबका विकास के लिए खड़े हो जाएंगे, हम लोग सर ये विद्धारती है, ये पुरे ट्राइबल स्टुडेंट्स है, यहापर होस्टेल में पढ़ने वाले विद्धारती है, और ये विद्धारती अपनी मा भेनों की रक्षा के लिए सड़क पर जब जब आंदोलन करते हैं, तब तब इन लोगों को अलग-अलग तरीके से बोला जाता है, ये नकसलवादियों के इशारे पर काम करते हैं, ये आतंकवादियों के इशारों पर काम करते हैं, यहापर कि पूरे देश के लोगों का समान किया जाएगा उसी सी कानुन के माद्धन से सब क्या अधिकार एक बराबर किये जाएंगे तो खुछ नहीं है यह यह जो यूनिपॉर्म सिविल कोड की बात कर रहे हैं यूनिपॉर्म सिविल कोड इसके विरोध में तो डॉक्टर बाबा सा वंबेट करने जब तब आर्टिकल 44 का विरोध किया था हम लोग यह पूरे बिद्धी चुई विद्धार थी आज यूसी सी का विरोध कर रहे है यूसी सी इस देश में लागू होना एक रास्ट एक धर्म क्या मतलब है इसका मतलब यह होता है कि हमारा सविधान खत्रे में सविधान को को लाप्स किया जा रहा है आदिवासयों के कल्चेरर राइट्स और इनहेबिडंड राइज उनके एजुकेशनल राइज सविदान के बात कर रहे है जब दिली में सविदान जलाया गया तो इतने बड़े पाहमाने पे लोग रस्तेपन ही निकले बिलकुल पूरा करेंगे अगर आज की तारिक में केंदर सरकार ने मनिपूर को लेकर या देश में हो रहे जितने भी आदिवासी है अब देखो हम लोगों ने देखा सिवनी में दो आदिवासी ओने एक गवमास को काटा तो उसकी जान ले ली गई थी बाबाव ने इस देश में कार्याज कर रहे हैं और इस देश को हिंदू तो राष्टर गोशित करेंगा असा बता रहे हैं बिल्कुल नहीं होगा यहां पर आदिवासी किसी अंडे-पंडे और बाबा फाबा बे भरोसा नहीं करता है क्योंकि इस देश में जैसे आपने मेरी बहन को पूचा कि आपके यहां पर राम राज जरूरी है सविधान मैं बोलता हूं सविधान राज्य जरूरी है आपने उस सविधान के अंदर में बाबा में चुना नहीं कर सकती ह aí तो पर आप किस तरह से अपना अधिकार लोगे? सर, देखिए, हम लोग इस बात को मानते हैं कि बाबा साब आम मिटकर ने हम लोगों को वोट देने का अधिकार किया लेकिन हम जिन लोगों को हमारा सामाजिक प्रतिनी दीत वो बना कर एक रिजर्विशन के माध्यम से पारलेमेंट में भेशते हैं विदान सबा में भेशते हैं मारे समाज को ऐसी अवस्था में खड़ा किया है नहीं तो आदिवासी समाज की अवस्था वेवस्था और आवश्चक्ता के बारे में अगर यह सोचते हैं तो आज हमारी माभेनों को सड़कों पर नंगा नहीं किया जाता यह पूरे देश की आलत है जो 217 सेस्टी के MP लोग है वो क्या इस सरकार को गिरा सकते हैं बिलकुल गिरा सकते हैं अगर उनकी नियत है उनकी रगों में उनके लहू में अगर आदिवासियों का खून बह रहा ह है ऐस्यस्ती ओविसी का खून बह रहा है उनों में उनलोगों में इस देश के सौतंत्रवीर जितने भी आदिवासी महावीर है उन लोगों के विचारों के संगर्ष्य अगर चल रहे हैं तो गिरा सकते हैं और अगर ये गंदी नियत की सोच है अगर ये खुटे से बहले बंदे हुए बहल है तो बहल कभी भी इशारे पर काम करता है और वो इशारे पर काम करता जाएगा आने वाले समय में पुरा आपके सपनों का भारत बाबा साब ने इस देश में शिक्षा को प्रभुत्व दिया उन्हें ने कहा था जब भी शिक्षा जो है वो शेरनी का दूद है और जो पिएगा वो इस तरह से दाड़ेगा इस देश में दो तरह के युवा नजर आते हैं एक वो युवा जो कंद जल्द से जल्द निर्मान हो और युवा जो है यह देश की सबसे बड़ी ताकत है और यही ताकत इस देश को फिर से इस देश का इस दुनिया का विश्व गुरु बनाने में सक्षम है